नमस्कार विस्फोटक न्यूज में आपका स्वागत है मैं हूँ प्रियाधी कोड़ोना का कोहराम दुनिया भर में लगातार जारी है कोड़ोना पीरितों की संखिया लगातार बढ़ रही है देश में कोड़ोना के अब तक 21,393 लोग कोड़ोना वाइरस से संक्रमित है जबकी ताजा आंकरों के मुताबिक 681 लोगों की कोड़ोना से मौत हो चुकी है में पबलिक टीवी के एडिटर इनचीफ और अर्नब गोस्वामी पर मुंबई में देर रात हमला हुआ है इस बारे में वीडियो जारी कर खुद अर्नब गोस्वामी ने जानकारी दी उनके मुताबिक दो लोगों ने उनकी कार पर हमला किया कार पर कुछ लिक्विट फेका गया जिस वक्त धटना हुई उस समय अर्नब की पत्नी समया गोस्वामी भी उनके साथ की मामले में पुलिस ने शिकायत दर्ज कर जान शुरू कर दी है महराष्ट्रा में पालधर के गर्चिचले गाउं में दो साधू और एक ड्राइवर की मौब लिंचिंग के मामले की जांच में जुटी कुलिस और CID को शक है कि इस हत्याकान को अंजाम देने के बाद गाओं के कई सारे लोग पास के जंगलों में छिपे हुए हैं। कुलिस ने अब ढ्रोन के जरिये इन लोगों की खोच शुरू कर दी है। बिल्ली उक्च न्यायाले ने बुद्वार को हिंदुस्तान लीव के लाइप बोई साबुन के विग्यापनों के प्रसारन पर रोख लगा दी जिसमें कथित रूप से रैकेट बेन काई चके देटॉल एंटिसेप्टिक लिक्विट को कथित रूप से कमतर करके दिखाया गय है बुल्ली के जामा मस्जद अलाके में एक ही परिवार के 11 लोग कोरोना पॉजितिव पाई गए हैं ये जामा मस्जद के गली चूड़ी वलान का मामला है बताया जा रहा है कि परिवार का एक सदस्य विदेश से लोटा था उसके बाद परिवार के सदस्यों में संक्रमन परिवार के 18 में से 11 सदस्य पॉजितिव पाई गए हैं कोरोना वाईरस की बीमारी तेजी से पाउं पसारती जा रही है इस महामारी को देखते हुए सरकार ने देश में 25 मार्ट से ही लोगडाउन लागू किया है जो 3 मैं तक जारी रहेगा इसके बावजूद बीमारों की संख्या लगातार बढ़ती ही जा रही है राश्ट्रिय राजधानी दिल्ली से सटा नौडा उत्तर प्रदेश में कोरोना का होट स्पॉट बना हुआ है अब गौतम बुर्धनगर के जलाधिकारी सुहा से लवाई ने नौडा दिल्ली बॉर्डर को पूरी तरह से सीई करन केंद्री अकर्मचारियों को फिलहाल निराश करने वाला फैसला सामने आया है वितम मंत्राले की ओर से जारी आदेश के अनुसार जुलाई 2021 तक केंद्रीय कर्मचारियों के वी ए पर रोप लगाने का फैसला लिया गया है यह फैसला केंद्रीय पेशंधार को पर भी लागू होता है वितम मंत्राले की ओर से जारी रिकोर्ट के मुताविक कोरोना महामारी के चलते एक जन्वरी 2020 के बाद से केंद्रिय कर्मचारियो अत्वा पेंशन धारियों को मिलने वाली दा की राशी नहीं प्रदान की जाएगी यह भी कहा गया है कि एक जुलाई 2020 से जो अत्रिक दा दिया जाना था उस पर भी रोक लगाई गई है